समाजवादी पार्टी का मतलब सुशासन नहीं, गुंडागर्दी है, माफियागिरी है, भ्रष्टाचार है, अत्याचार है। जो श्री अखिलेश यादव जी की जो पार्टी है उसके बारे में आम जनता को खूब मालूम है। जो भी योगी जी ने कहा है उसका उत्तर तो देंगे वो, लेकिन श्री अखिलेश यादव जी को इसमें बहुत विचलित होने की आवश्यकता नहीं है।
नमस्कार, स्वागत है आपका Headlines India पर। मैं हूं नवीन चौहान और हमारे साथ बातचीत करने के लिए उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री Keshav Prasad Maurya जी, उनसे बातचीत करते हैं। केशव जी, उत्तर प्रदेश चुनाव 2022 आ गए हैं, कुछ ही 6 महीने का वक्त बचा है, किन मुद्दों के साथ इस बार आप चुनाव में जा रहे हैं?
देखिए, मुद्दा हमारा विकास भी है, मुद्दा हमारा राष्ट्रवाद भी है, मुद्दा हमारा गरीबी उन्मूलन भी है, मुद्दा हमारा जो उत्तर प्रदेश के अंदर कानून व्यवस्था की स्थिति बद से बदतर थी उसको सुधारा है। हमारा मुद्दा उत्तर प्रदेश को माफिया राज से मुक्त करने और एक सुशासन देने का था। वो सारे मुद्दे हम लेकर के जनता के बीच में जा रहे हैं। जनता का भरपूर समर्थन हमें प्राप्त हो रहा है और 2022 में हम फिर से एक बार 2017 दोहराएंगे।
AkhileshYadav अपनी साइकिल रैली की शुरुआत वो कर चुके हैं और अब वो कह रहे हैं कि 400 सीटें जीतेंगे, सिर्फ 3 ही सीटें हम दूसरी पार्टियों के लिए छोड़ेंगे। किस तरह से देखते हैं आप उनके इस बयान?
देखिए, अहंकार तो रावण का भी नहीं रहा है, तो श्री अखिलेश यादव जी तो ये अहंकार वाली भाषा बोल रहे हैं और 2014, 17 और 19 के उनके दावे देखेंगे और जो उस समय के परिणाम थे और जो इस समय दावा कर रहे हैं, मैं इतना ही कह सकता हूं कि साइकिल पंचर नहीं है, खंड खंड हो चुकी है। उसके लिए कहीं भी कुछ आगे बढ़ने का रास्ता नहीं है। कोई गुंडा, अपराधी, माफिया गिरी फिर से उत्तर प्रदेश में नहीं चाहेगा। और समाजवादी पार्टी का मतलब सुशासन नहीं, गुंडागर्दी है, माफियागिरी है, भ्रष्टाचार है, अत्याचार है। जो श्री अखिलेश यादव जी की जो पार्टी है उसके बारे में आम जनता को खूब मालूम है और हम लोग पुनः इस बात की लोगों को जानकारी दे रहे हैं। और मेरा यह कहना है, वो कह रहे हैं कि हम इतनी सीटें जीतेंगे, लेकिन मेरा इतना कहना है कि 2022 में जो 17 का उनका आंकड़ा है उसको पार कर लेंगे तो बहुत बड़ी उपलब्धि होगी उनकी।
17 का आंकड़ा।
वो अगर 2017 का आंकड़ा श्री अखिलेश यादव जी पार कर लेंगे तो बड़ी उपलब्धि होगी उनके लिए।
किसान एक बड़ा मुद्दा नजर आ रहा है, वो लगातार गाजीपुर बॉर्डर पर डटे हुए हैं और अब तो वो सीधा लखनऊ की बात कर रहे हैं। राकेश टिकैत जी अभी एक इंटरव्यू में कहा कि हम लखनऊ को घेरेंगे। आप किस तरीके से देखते हैं, क्या 22 के मुद्दे पे ये मुश्किल होगा?
ये आंदोलन किसान आंदोलन नहीं है, ये एक राजनीतिक आंदोलन बन गया है। जो टिकैत जी हैं वो भारतीय जनता पार्टी माननीय नरेंद्र मोदी विरोधियों के शिकार बन गए हैं, उनके कंधे का इस्तेमाल किया जा रहा है और इस आंदोलन को किसानों का समर्थन प्राप्त नहीं है। और मैं यही चाहूँगा कि इसको जातिवादी आंदोलन बनाने की कोशिश न की जाए।
सर, योगी जी ने एक बयान दिया एक इंटरव्यू में, उन्होंने मुलायम सिंह यादव को अब्बू जान कहा, जिसके बाद अखिलेश यादव ने भी पलटवार किया। आप किस तरीके से देखते हैं?
मैं यह देखता हूं कि जो भी योगी जी ने कहा है उसका उत्तर तो देंगे वो, लेकिन श्री अखिलेश यादव जी को इसमें बहुत विचलित होने की आवश्यकता नहीं है।
राम भक्तों के ऊपर 30 अक्टूबर 90 और 2 नवंबर 90 को जो उन्होंने गोलियां चलवाई थी अयोध्या के अंदर, और उसके बाद से लोग उनको इसी नाम से पुकारने का काम करते हैं। तो इसमें कोई श्री अखिलेश यादव जी को बहुत नाराज होने की आवश्यकता नहीं।
सर, आखिरी सवाल, इस बार कितनी सीटें की आप उम्मीद कर रहे हैं? पिछली बार जो 325 का, क्या उस आंकड़े को क्रॉस करेंगे या उससे पहले?
मैंने कहा है ना, 2017 2022 में दोहराएंगे तो वो आंकड़ा कहीं से भी न कम होने पाएगा और बल्कि बढ़ सकता है। और जो दावे विरोधी कर रहे हैं उनके दावे में कोई दम नहीं है। भाजपा का जो दावा है उस दावे में दम एक बार नहीं 3 बार लगातार सब
वो तो लगातार महंगाई को मुद्दा बनाए, वो कह रहे हैं कि पेट्रोल के दाम आप देख लीजिए, इस तरह के मुद्दे लगातार इस वक्त दिखाई दे रहे हैं।
नहीं, जो उनको मुद्दे दिखाई दे रहे हैं वो देश की जनता भी देख रही है। और जिस प्रकार से केंद्र में और प्रदेश में भाजपा की सरकार के माध्यम से हर चुनौती का सामना किया जा रहा है, उस प्रकार की चुनौती अगर कहीं ये सत्ता में होते तो उत्तर प्रदेश और देश का तो बंटा ढार हो जाता।
वो लगातार बात प्रयागराज की उन तस्वीरों की भी कर रहे हैं, आप उस पर क्या जवाब देंगे? वो तस्वीरों को जिस तरीके से दिखाया गया उस पर आप क्या देखते हैं? क्या ये एजेंडा था या वाकई ये सच्चाई है?
उनको प्रयागराज के बारे में मालूम नहीं, मैं तो प्रयागराज का रहने वाला हूँ। जहाँ की वो तस्वीरें दिखाते हैं वहाँ पर कम से कम 20 वर्षों से अधिक समय से मैं देख रहा हूँ कि लोग बालू का जो रेत रहता है अंत्येष्टि के लिए लाते हैं, कोई शव को जलाने का काम करते हैं, कोई शव को बालू के नीचे गंगा जी के तट पर दबा देने का काम करते हैं। अब जब वर्षा आती है तो लोगों के मन में रहता है कि गंगा मैया को शरीर समर्पित हो जाए, इस भावना से लोग करते हैं। और जो जानते नहीं हैं, जो अज्ञानी टाइप के लोग हैं, जिन्हों प्रयाग के बारे में, गंगा के किनारे के बारे में, गंगा में शवों को प्रवाहित करने के बारे में मालूम नहीं है, वो इस प्रकार की बात करते हैं। क्योंकि गंगा जी में अब इतना जल नहीं रहता है कि हर महीने वहाँ कोई अगर शव को गंगा जी में प्रवाहित करना चाहे तो इस समय प्रवाहित कर पाए।
बहुत धन्यवाद। तो मुख्यमंत्री Keshav Prasad Maurya जी ने साफ तौर पर कहा कि 2022 को लेकर हम आश्वस्त हैं, जो रिजल्ट 2017 में आया था कुछ ऐसा ही। आप भी अपनी राय रखिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए और लगातार जुड़ रही है Headlines India के साथ। नमस्कार।